कहानिया किसे अच्छी नहीं लगती उची उडानों वाली, बड़े सपनों वाली चेंपियंज वाली कहानिया मेरी भी एक कहानी है घर और खेत के काम के बीच किताबों से दोस्ती ना कर सकी फिर एक दिन कुछ हुआ मैंने पहली बार कम्प्यूटर देखा और बस मन आ गया ये क्या है, कैसे चलता है, मुझे सब सीखना था लेकिन मैं गाउं में और सेंटर शहर में पिताजी की हाँ तो मिली पर रोज मीलो दूर पैदल चलना और फिर शाम को खेत में हाथ बटाना हासान नहीं था घरवालों का साथ था तो होसला बना रहा कोर्स खतम जॉब शुरू, सब खुश पर मैं नहीं मैं उड़ना चाहती थी मेरा भी एक सपना था अपना खुद का बिसनस पांच-छे साल की कड़ी मेहनत के बाद मैं तयार थी अपने सपने से मिलने के लिए आशा कंप्यूटर सेंटर खुद के गाउं में थाकि गाउं के बच्चों को मेरी तरह मीलो दूर ना चलना पड़े ये थी साहनवी कुमारी की कहानी आज इनके बांच सेंटर्स हैं जो बच्चों को कंप्यूटर सिखाते हैं और उन्हें अपनी कहानी लिखने का मौका देते हैं टैली हर छोटे और मध्यम बिस्निस वालों को सलाम करता है